सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों को अपनी गार्डन के जो फ्लावर हमारे यहाँ रेनी सीज़न में खिल रहे हैं वो उसका ओवरव्यू दूँगी। जो बहुत रिक्वेस्ट थे, बहुत से दिनों से मेरे फ्रेंड्स कह रहे हैं कि आपके गार्डन में कितने सारे फूल खिल रहे हैं, आप हमें ओवरव्यू नहीं दिखा रही। तो चलिए मैं अपने गार्डन के ओवरव्यू भी दिखाऊँगी, जिसमें फ्लावर दिखाएँगे, उनकी थोड़ी सी केयर भी बताऊँगी, जो फूल बहुत प्यारे प्यारे खिलते हैं। तो सबसे ज़्यादा इस टाइम बहुत खूबसूरत फूल देने वाला है डबल चांदनी। डबल चांदनी हो, सिंगल चांदनी हो, सारे फ्लावरिंग बहुत अच्छी कर रहे हैं। रेनी सीज़न स्टार्टिंग हो गया है, इस टाइम पेड़ बहुत खुश रहते हैं। और कोशिश मैं कहूँगी प्राइस भी बताती चलूँ, डबल चांदनी का अगर प्लांट लाएंगे तो हमारे यहाँ हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाता है ईजिली और बहुत आसानी। इसको भी वेल ड्रेन सॉइल चाहिए होती है, बहुत अच्छे से पानी ज़्यादा मत दीजिएगा, इसलिए कि बारिश हो रही है। तो कोशिश करूँगी आपको पूरी जानकारी दूँ। और बहुत प्यारे प्यारे बोगनविलिया, बोगनविलिया इस टाइम बहुत अच्छे फ्लावरिंग, वैसे बोगनविलिया परमानेंट प्लांट है और हमेशा फ्लावरिंग देता रहता है रुक रुक के। जितनी अच्छी इसमें कटिंग करते रहेंगे उतनी अच्छे आपको फ्लावर मिलेंगे। कई वैरायटी इसकी अच्छी होती है, मैं प्यारे प्यारे फूल होते, बंचिंग वाले भी होते, आपको सिंगल पैटर्न वाले भी मिलेंगे, डबल पैटर्न मिलेंगे। और ये हमारे यहाँ फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में इसके प्लांट मिलते हैं। इस टाइम आप बोगनविलिया भी लगाइए, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी मिलेगी और ख़ूबसूरत आपका गार्डन मिलेगा। इसको बुशी टाइप में भी बना सकते हैं। अब आ जाते हैं बेला। बेला मैं आपको कई वैरायटी दिखाऊंगी जो मेरे गार्डन में इस टाइम बहुत ब्लूमिंग कर रही है, बहुत अच्छा फ्लावरिंग दे रहे हैं, खूबसूरत। मैंने आपको बहुत बार बेला दिखाया है और इतनी अच्छी फ्लावरिंग कर रहे हैं कि आपको समझ लीजिए प्लांट आपका खाली नहीं रह सकता फूलों से, और बहुत अच्छी। तो इस टाइम आप बेला भी लाइए, सिंगल पैटर्न का भी आता है, डबल पैटर्न का भी आता है और कई वैरायटी में आते हैं। आपको जिस वैरायटी में पसंद है, मैं अभी देखिए एक वैरायटी आपको ये दिखा रही हूँ, सेकंड वैरायटी और भी दिखाऊंगी मैं, जिससे बहुत अच्छी फ्लावरिंग करी। एक वैरायटी मेरे पास इधर देखिए आ रही, चलिए चलते हैं। एक वैरायटी ये है जो भी बहुत गुच्छों में फूल खिलते हैं। एक वैरायटी वही चलिए आगे गमले में रखा वो भी दिखाती हूँ। अब आ जाते हैं मनोकामनी। मनोकामनी परमानेंट प्लांट है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है, फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है ईजिली। कोशिश ये कीजिएगा आप गमले में अगर लगा रहे हैं तो उनको बोलिएगा मुझे गमले वाला प्लांट दीजिए, इसलिए कि गमले वाले कुछ होते हैं, कुछ ग्राउंड वाले होते हैं। ग्राउंड वाले होते हैं जो बहुत बड़े होते हैं जाके तब फ्लावरिंग करते हैं। कुछ गमले वाले ऐसे होते हैं कि उनको अच्छे से फ्लावरिंग, इसका वीडियो ही अपलोड आने होने वाला है, इसलिए कि इसमें फ्लावरिंग किस तरह से मुझे लेनी है ये भी मैंने उसमें जानकारी दी बहुत अच्छे से। और बहुत खूबसूरत खुशबू आती है और अच्छे से लगाने का टाइमिंग भी बहुत अच्छा है। परमानेंट प्लांट है, एवरग्रीन प्लांट है, हमेशा फूल देने वाला प्लांट है। अब चलिए दूसरे प्लांट के बारे में बात कर लेते हैं। ये थोड़ा सा डोरमेंसी पीरियड में सर्दियों में जाता है, नाग चंपा, इसमें फ्लावरिंग का टाइमिंग स्टार्टिंग हो गई है और बहुत अच्छे से इसकी कटिंग भी हम लगा सकते हैं। हमारे यहाँ ये फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में मिल जाती है। इस टाइम ये बहुत अच्छे से आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं।
अब आ जाते हैं, बहुत अच्छी फ्लावरिंग वाइन है और इसको ज़रूर लगाइए। देखिए आलमांडा की कई वैरायटी आती है, कई flower plants हैं इसके, बहुत खूबसूरत वाइन आपको येलो कलर में मिलेगी। स्टेम अगर वाइन लगाएँगे तो फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में मिल जाएँगे। मैंने भी वाइन का प्लांट नर्सरी से परचेस किया था, इसकी कटिंग के थ्रू भी लगा सकते हैं। बहुत अच्छी फ्लावरिंग का देख रहे हैं ना, पूरे में फैला हुआ है, मेरे यहाँ चढ़ गई है, बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग। और समझ लीजिए परमानेंट प्लांट है, परमानेंट एवरग्रीन रहने वाला प्लांट है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग वाइन है समझ लीजिए। और इसका प्लांट भी आता है, मैं भी आ, आपको दिखाऊंगी, इसका प्लांट भी होता है जो आलमंडे की कई वैरायटीज़ की आती है और बहुत खूबसूरत फूल होते हैं। इसको चढ़ाने के लिए भी आप कहीं भी यूज़ करते हैं, वेल ड्रेन सॉइल चाहिए होती है और पानी आप इनको तभी दीजिए जब ड्राई हो जाए, अगर बारिश का पानी गिर रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आ जाते हैं हिबिस्कस। हिबिस्कस की कई वैरायटी रहती हैं, स्टेम आप लगा सकते हैं। देसी हिबिस्कस स्टेम बहुत अच्छे से फ्लावरिंग का टाइमिंग है कि मैंने इनकी छटिंग कटिंग छटिंग सब करके रखी थी, अब इसमें फ्लावरिंग आ रही है, बहुत प्यारे प्यारे फूल मिलेंगे। कटिंग करके आगे हमेशा प्लांट करेंगे तो फूल बहुत बड़े आएंगे। अब आ जाते हैं सदाबहार। देखिए इसको हम बहुत अच्छा फ्लावरिंग लेनी है, देसी है, इस टाइम देसी बहुत जल्दी सक्सेस रहता है कि देसी हमेशा फ्लावरिंग देने वाला प्लांट है और हाइब्रिड भी ला सकते हैं, मगर हाइब्रिड की वजह से पानी की वजह से ख़राब ज़्यादा हो जाते हैं, इसलिए आप कोशिश कीजिए अभी मत लाइए, विंटर स्टार्टिंग में ना अक्टूबर के टाइम लेके आइए। अब आते हैं, ये भी बहुत अच्छा फ्लावर है, इसमें समझ लीजिए मेरे काफ़ी दिन से फ्लावरिंग होती रहती है, परमानेंट प्लांट है। इसमें फ्लावर आप नर्सरी से अगर परचेस करेंगे तो फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में, थर्टी रुपीज़ की रेंज में इस तरह से ग्रोथ के हिसाब से प्लांट हमको मिलते हैं। आप देखिए इस प्लांट में आप कलियां देख रहे हैं ना कितनी अच्छी सी हवाएं तेज़ चल रही हैं आज हमारे यहाँ, तो फ्लावरिंग गिर जा रही है कहीं। हाँ ये पेड़ किसकी छाया में है। आप देखिए एक वैरायटी ये भी बेला की है, ये भी ये बंचिंग में बहुत खूबसूरत फूल होता है, डबल पैटर्न समझ लीजिए कितना खूबसूरत फूल लग रहा है और इसमें भी अच्छे से आप सर्वाइव करेगा। बेले की कई वैरायटी आप इस टाइम लगा सकते हैं, परमानेंट प्लांट है ये। हमको फिफ्टी रुपीज़ में हमारे यहाँ नर्सरी में मिलते हैं, आपके यहाँ अलग अलग रेंज होती है, कहीं कहीं थर्टी रुपीज़ में, कहीं कहीं हंड्रेड में मिल जाते हैं, उसके कन्वेंस के हिसाब से मिलते हैं। अब आते हैं एग्लोनीमा भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है, बहुत खूबसूरत फूल मिलते हैं। इसको अगर लेके आएंगे तो थर्टी से लेके फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में ये प्लांट मिल जाता है। मैं ज़्यादातर मुझे दोनों वैरायटी मेरे पास हैं, एक स्मॉल फूल छोटे फूल वाले और एक बड़े फूल वाले। परमानेंट एवरग्रीन प्लांट है, इसको कटिंग की थ्रू भी लगा सकते हैं, आसानी से लग जाता है। वेल ड्रेन्ड सॉइल चाहिए। एक बात का इसमें ज़रूर ख्याल रखिए, पानी बहुत कम दीजिएगा, बहुत कम पानी चाहिए इनको होता है, इसलिए कि ये रेगिस्तान के प्लांट हैं और इनमें ज़्यादा पानी डालेंगे तो इनके रूट्स जल जाएंगे, इनकी स्टिक भी गल जाएगी। तो कोशिश कीजिएगा पानी बहुत कम। अगर आप इसमें देखिए मैंने ओपन में रखी हूँ, बारिश का पानी रहता है, मैं ड्रेनेज होल का ज़्यादा ख्याल रखती हूँ कि मैंने इसके नीचे ठिकरी इस तरह से लगा रखी है कि पानी इनके प्लांटों में रुकता ही नहीं है। अगर रुकेगा तो सड़ जाएगा, ख़राब हो जाएगा। कई वैरायटी इसकी अच्छी अच्छी मिलती है, आप नर्सरी से जाके परचेस कर सकते हैं और बहुत खूबसूरत प्लांट है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग, काफ़ी दिन एक एक डेढ़ डेढ़ महीने में तक फ्लावरिंग देती है। अब आ जाते हैं प्यारे से टिकोमा के बारे में।
देखिए, मैंने इसको बहुत बार आपको दिखाया है और मेरे बहुत से फ्रेंडों ने इसको पसंद किया है, इसको फ्लावर को, कि इसलिए इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है। इसमें फ्लावरिंग अक्सर होती रहती है, जैसे कि एक डेढ़ महीने जैसे चला गया नहीं फ्लावरिंग, फिर दो आपको कटिंग कर दीजिए, फिर फ्लावरिंग स्टार्टिंग हो जाए, तो समझ लीजिए परमानेंट प्लांट है। ये हमारे यहाँ हंड्रेड रुपीज़ में एज में मिल, रेंज में मिल जाता है। आप कोशिश कीजिए ला के लगाइए और बहुत प्यारे आपको फूल मिलेंगे। छोटे से प्लांट अगर ग्राउंड में भी लगाते तो काफ़ी बड़ा प्लांट हो जाता है। अगर आप पॉट में लगा रहे हैं तो दस इंच के पॉट में मेरे यहाँ लगा है, ज़बरदस्त फ्लावरिंग। अब आते हैं मैक्सिकन पिटूनिया। जैसे कि हमारे यहाँ विंटर में जो पिटूनिया हम लोग यूज़ करते हैं, लगाते हैं, उसी की वैरायटी ये भी है। ये विंटर में, समर में करती है फ्लावरिंग और ये रेनी सीजन समर अच्छे से। रेन लिली मेरे यहाँ आज तो सिर्फ एक ही खिली है, वैसे आपने बहुत बार देखा बहुत सारे रेन लिली खिले हैं। अब आ जाते हैं सुदर्शन, बहुत अच्छी फ्लावरिंग प्लांट है। देखिए फूल भी खिलने वाले हैं इसमें, बहुत प्यारे। इसका वीडियो अपलोड मैं ज़रूर करने वाली हूँ। बहुत खूबसूरत फूल होते हैं, अच्छी सी स्मेल होती है। ये हमारे यहाँ आयुर्वेदिक में बहुत यूज होता है। अब आयुर्वेदिक की बात करते हैं तो चित्रक के बारे में सभी जानते हैं। चित्रक फ्लावरिंग बेनिफिट सबसे ज़्यादा तो आयुर्वेदिक में है कि इसकी लीफ से लेके स्टिक से लेके बहुत उपयोगी होती है दवाइयों में। तो इसको भी कोशिश कीजिए अपने गार्डन में ऐड करिए। ये हमारे यहाँ थर्टी रुपीज़ की, ये हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में अलग अलग रेंज में पौधे के हिसाब से मिलता है। और वेल डन सॉइल चाहिए होती है, खाद अच्छी मात्रा में ज़्यादातर कोशिश कीजिए काउडंग के लीव्स खाद बहुत अच्छी लगती है इन लोगों को, तो कोशिश कीजिए रेनी सीजन में यही डालिए। आप रोज़ तो मेरे पास जो जो वैरायटी के लिए मैं आपको सभी दिखाने की कोशिश करूँगी, वीडियो बहुत लंबा नहीं होना चाहिए, कहीं नेक्स्ट पार्ट में ज़रूर दिखाऊंगी। और रोज़ इस टाइम देखिए ये मेरे यहाँ देसी रोज़ है, नहीं देसी नहीं सॉरी, ये इंग्लिश रोज़ है, मैं छोटी है, देसी रोज़ की कली आपको दिख रही है, इंग्लिश रोज़ इस टाइम कम खिल रहे हैं। आप ये फूल तो जानते हैं, बहुत प्यारा फ्लावर मुझे लगता है, ये मेरे बहुत दिनों से मेरे यहाँ खिल रहे हैं। और ये फुटबॉल लिली है, अगर आप लेना चाहें तो नर्सरी से अभी भी ला सकते हैं, इसका अक्टूबर तक का टाइमिंग रहता है। और ये हमारे यहाँ फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है। अगर बल्ब लगाएंगे लगाएंगे तो थर्टी रुपीज़ में इसका बल्ब आपके यहाँ नज़दीकी किसी रेंज में आपके नर्सरी किसी शॉप में मिल जाएगा। अब आ जाते हैं लोटस हिबिस्कस। लोटस हिबिस्कस भी बहुत प्यारी फ्लावरिंग करता है और इसको कई कलर में बताया जाता है, रंग बदलने वाला फ्लावर, और बहुत फूल प्यारे प्यारे इसके होते हैं। और डबल पैटर्न में भी, सेकंड सिंगल पैटर्न में भी ईजिली मिल जाता है। ये हमारे यहाँ फिफ्टी रुपीज़ के रेंज में मिल जाता है। अब आ जाते हैं, ये बहुत प्यारी वाइन है और बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग देने वाली वाइन है। और इस फ्लावर वाइन को ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए। ये हमारे यहाँ थोड़ी सी कॉस्टली मिलती है, फोर हंड्रेड रुपीज़ में मिलती है। अगर वाइट वाला लेने जाएंगे तो थ्री हंड्रेड की रुपीज़ में मिलेगी। और परमानेंट वाइन है, परमानेंट फ्लावरिंग देने वाली वाइन है, खूबसूरत फूल इसके रहते हैं। और मेरे को तो ये रेड, कुछ रेड नहीं समझिए, पिंक, डार्क पिंक में है और बहुत प्यारी फूल। इस टाइम में मेरे बहुत सारे फूल खिल रहे हैं, कलियाँ खूब अच्छी क्वान्टिटी में मुझे मिल रही हैं, जिससे हमारा गार्डन बहुत प्यारा लगता है। आप देखिए दूसरा जो फूल मैं दिखाऊँगी वो बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग है, देख रहे हैं ना।
कितनी ज़बरदस्त अच्छी फ्लावरिंग इसकी हो रही है, खूबसूरत। इसमें इतने फूल खिलते हैं, ये भी वाइन है और बहुत प्यारी फ्लावरिंग देने वाली वाइन है। अभी जब हमारे यहाँ अक्टूबर से स्टार्टिंग हो जाएगी तो हम इनकी कटाई अच्छी कर देंगे, फिर वो बहुत अच्छी से ग्रोथ होएगी, अच्छा सा फर्टिलाइज़र देंगे तो इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हमको बड़े बड़े मिलते हैं कि इनको ठंडा मौसम बहुत पसंद होता है, तब भी ये हमारे यहाँ चल जाते हैं। इतनी तेज़ गर्मी हमारे यहाँ पड़ती है। दिखाऊँगी चल के, चलिए मैं दिखाती चल के जो आलमांडा की कई वैरायटी मैं बताती हूँ आपको, बहुत सारी वैरायटी हैं उसकी मेरे पास जो मैं आपको कोशिश करूँगी। इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है। इस टाइम इनकी कटिंग लगाने का बहुत अच्छा टाइमिंग है। कोई भी कटिंग इसकी बड़ी ले लीजिए, मैं नेक्स्ट करें कि कटिंग पे वीडियो मैंने पहले पढ़े हैं, एक मैं एक और आपको दिखाऊंगी जो मेरे सक्सेस हो गई हैं कटिंगें, जो मैंने इसी प्लांट की कटिंग करके लगाई हुई थी। इस टाइम ये बहुत फ्लावरिंग का टाइमिंग है। रेनी सीजन समझ लीजिए, मार्च, अप्रैल, मई, June July, अगस्त तक, अक्टूबर तक बहुत प्यारे फूल देते हैं इसमें। सर्दियों में वो भी आपको दिखा देती हूँ चल के, बस फिर नेक्स्ट वीडियो ज़रूर अपलोड करूँगी। आप देखिए ये इसके मधुमालती के बारे में भी जानते हैं, बहुत प्यारी फ्लावरिंग करते हैं, खूबसूरत फूल। इस टाइम इसको ज़रूर लगाइएगा। ये फिफ्टी रुपीज़ से लेके हंड्रेड रुपीज़ में रेंज में मिल जाएगी और ईजिली आपके घर में सर्वाइव करेगी। मैं ये कर अपने गार्डन को खूबसूरत बनाइए, फूलों से सजाते रहिए। अगर इसके अकॉर्डिंग कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी वीडियो पर कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल बटन दबाना ज़रूर याद रखिए, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। एक मेरे।